कि आख किसी ऐसे विक्ति को जानते हैं जिसे सब कुछ प्राप्त हो और हम जीवन की उस एक निर्बलता को जीवन का केंद्र मान कर जीते हैं इस कारणवश प्रिदे में दुख और असंतोष रहता है सदा निर्बलता मनुष्य को जन से अत्वा संजोग से प्राप्त होती हैं किन्तु उस निर्बलता को मनुष्य का मन अपनी मर्यादा बना लेता हैं किन्तु कुछ वेक्ति ऐसे भी होते हैं जो अपने पुरुशार्थ और श्रम से उस निर्बलता को पराजत कर देते हैं क्या भेद हैं उनमें और अन्ने लोगों में या आपने कभी विचार किया है सरल सा उत्तर है इसका जो वेक्ति निर्बलता से पराजत नहीं होता जो पुरुशार्थ करने का साहस रखता है रिदय में वो निर्बलता को पार कर जाता है और पात, निर्बलता अवश्य इश्वर देता है, किन्तु मर्यादा, मर्यादा मनुष्य का मन ही निर्मित करता है तो आइम विचार कीजिए भविश्य का दूसरा नाम है संघर्ष रदे में आज एक्षा होती है और यदी पूर नहीं हो पाती तो रदे भविश्य की उजणा बनाता है भविश्य में एक्षा पूर होगी ऐसी कल्पना करता रहता है किन्तु जीवन जीवन ना तो भविश्य में है ना अतीत में जीवन तो इस शंड का नाम है और फाट इस चंड का अनुभव ही जीवन का अनुभव है पर हम ये जानते हुए भी इतना सा सक्त समझ नहीं पाते या तो हम बीते हुए समय के स्मरणों को घेर कर बैठे रहते या फिर आने वाले समय के लिए हम यूजनाए बनाते रहते हैं और जीवन जीवन बीत जाता है एक सत्य यदी हम भिदे में उतार ले कि ना हम भविश्य देख सकते हैं ना ही भविश्य निर्मित कर सकते हैं हम तो केवल धैरे और साहस के साथ भविश्य को आलिंगन दे सकते हैं स्वागत कर सकते हैं भविश्य का तो क्या जीवन का हर पल जीवन से नहीं भर जाएगा स्वयम दिचार कीजिए ज्यान प्राप्ती सदा ही समर्पन से होती है ये हम सब जानते हैं किन्तु समर्पन का वास्तविक महत्व क्या है क्या हमने कभी विचार किया मनुष्य का मन सदा ही ज्यान प्राप्ती में विभिन बाधाओं को उत्पन करता है कभी किसी अन्य विद्यार्थी से इर्शा हो जाती है कभी पढ़ाय होए पाठों पर संदेह जनता है और कभी गुरुद्वारा दिया गया दंड मन को अहंकार से भर देता है नहीं क्या ऐसा नहीं होता न जाने कैसे कैसे विचार मन को भटकाते हैं और मन की इसी अयोग्य स्थिती के कारण हम ज्यान प्राप्त नहीं कर पाते मन की योग्य स्थिती केवल समर्पंड से निर्मित होती है समर्पंड मनुष्य के अहंकार का नाश करता है इर्शा महत्व कांक्षा आदी भावनाओं को दूर कर प्रदय को शान्त करता है और मन को एकाग्र करता है वास्तव में ईश्वर की स्रिष्टी में ना ज्यान की मर्यादा है ना ज्यानियों की गुरु दत्तात्रे ने तो गाय और श्वान से भी ज्यान प्राप्त कर लिया था अखात विशे ब्रह्म ज्यान का हो या जीवन के ज्यान का या गुरुकुल में प्राप्थ होने वाले ग्यांका, उसकी प्राप्ती के लिए गुरु से अधिक महत्व है, उस गुरु के प्रती हमारा समर्पान, क्या ये सत्य नहीं? प्रतेएक मनुष्चे के जीवन में ऐसा ख्रण अवश्चे आता है, जब सारे स्वप्त, सारी आशाएं, सारे द्रिश्ट वस्थ हो जाते हैं, जीवन के सारे आयोजन ही दिखर जाते हैं, एक और धर्म होता है और दूसरी और सुख, किसी को धर्म संकट होते हैं, जब धर्म का वहन ही संकट हो, और धर्म का त्याग ही सुख को. विचार कीजिए कभी किसी इस वजन के विरोध सत्य बोलने का अफसर प्राप्त हो जाता है कभी ठीक दरिद्रता के समय सरल्ता से चोरी करने का मार्ग प्राप्त हो जाता है कभी किसी शक्ति शाली राज नेता या राजा के करमचारी का अधर्म प्रकट हो जाता है सब के जीवन में ऐसी घटना बनती ही रहती है अधिक्तर लोग ऐसे किसी क्षंड को धर्म संकट के रूप में जान ही नहीं पाते हमें किसी प्रकार के संघर्ष्टा अनुभव ही नहीं पूता सहज़ता से सुख की और खिचे चले जाते हैं जैसे मक्षी गुड़ की और खिची चली जाती वास्तव में घर्म संकट ताकटन इश्वर के निकट जाने का स्टन होता जदी हम संघर्षों से भैवीतना सुख की और आकर्षितना अपने धर्म पर रिड़ रह तो इश्वर का साक्षात्कार दूर नहीं पवन से युद करने वाला पत्ता यदी पेड से गिरता है तो भी आकाश की और उस्ता है पवन से जुखने वाली हाँ वही भूमी पर रह जाती है अर्था धर्म संकट से यदी हम संकट को ही टाल दूए तो तुक तो मिलता है इवन बढ़ता है किन तो क्या चरित्र नहीं कूपता क्या आत्मा धरिद्र नहीं हो जाती क्या ईश्वर्सते अंतर नहीं हो जाता बढ़तार कि दो वेक्टी जब निकट आते हैं तो एक दूसरे के लिए सीमाएं और मर्यादाएं निर्मित करने का प्रैत्म अवश्चे करते हैं हम यदि सारे संबंधों पर विचार करें तो देखेंगे इन सारे संबंधों का अधार यही सीमाएं हैं जो हम दूसरों के लिए निर्मित करते हैं और यदि अंजाने में भी कोई अन्य विक्टी इन सीमाओं को तोड़ता है तो उसी क्षण हमारा हृदिक प्रोज से भर जाता है इन सीमाओं का वास्तविक रूप क्या है क्या हमने कभी विचार किया सीमाओं के वारा हम दूसरे व्यक्टी को निर्णे करने की अनुमति नहीं देए अपना निर्णे उस व्यक्टी पर होपते हैं अर्फाद किसी की स्वतंत्रता का अस्विकार करते हैं और जब स्वतंत्रता का अप्विकार किया जाता है तो उसका हृदे दुख ते भर जाता है और जब वो सीमाओं को तोड़ता है तो हमारा हृदे रोच ते भर जाता है क्या ऐसा नहीं होता पर यदि एक दूसरे की स्वतंतरता का सम्मान किया जाए तो किसी मर्यादाओं या सीमाओं की आविशक्ता ही नहीं होती अर खास जिस प्रकाश विकार किसी संबंध का दे है क्या वैसे ही स्वतंतरता किसी संबंध की आत्मान है तो एम विजार की तो हेलो दोस्तों आपको वीडियो काफी पसंद आया होगा, वीडियो अच्छा लगा होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और फ्रेंज को शेयर करें, अगर आपको कुछ प्रॉबलम है, तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें, तो फिर मिलता हूँ आपको एक नई वीडियो में धन्यवाद,